दोस्तों, आपने Mithun Da यानी कि Mithun Chakraborty की super hit फिल्म jwalamukhi तो ज़रूर देखी होगी, जिसमें अभिनेता Mithun Chakraborty मुख्य भूमिका में नजर आए थे। हालांकि इस फिल्म की कहानी तो दमदार थी, लेकिन उससे भी ज़्यादा लाजवाब थी फिल्म की स्टारकास्ट, जिन्होंने अपने हर एक किरदार से दर्शकों का भरपूर मनोरंजन किया था और फिल्म को सुपरहिट बनाया था, जिसके चलते इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर खूब कमाई की थी। खबरों के मुताबिक फिल्म की इसी खासियत को देखते हुए फिल्म डायरेक्टर एक बार फिर इस फिल्म के सीक्वल के साथ बड़े पर्दे पर नजर आने वाले हैं। जी हाँ, हमें जल्द ही फिल्म jwalamukhi 2 देखने को मिलने वाली है, तो इसलिए आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको फिल्म jwalamukhi 2 के बारे में बताने वाले हैं कि कौन सी होगी उसमें स्टार कास्ट, क्या कहानी होगी और फिल्म कब तक आएगी। तो अगर आप भी फिल्म jwalamukhi 2 से जुड़ी इन सभी बातों को जानना चाहते हैं तो आप हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहें। साथ ही बॉलीवुड इंडस्ट्री की सुपरहिट फिल्म के लिए आप हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूलें। साल 2000 में बड़े पर्दे पर रिलीज की गई फिल्म jwalamukhi एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी, जिसे जगदीश ए शर्मा और विजय शर्मा ने मिलकर डायरेक्ट किया था। ये फिल्म ज्वाला सिंह बने Mithun Chakraborty और पुलिस ऑफिसर बने चंकी पांडे की जीवन रेखा पर आधारित थी, जिसमें पुलिस इंस्पेक्टर गांव की परिस्थितियों को बदलने की कोशिश करता है और इसी दौरान रंगा राव बने मुकेश ऋषि और उनके गुंडे द्वारा पुलिस ऑफिसर की हत्या कर दी जाती है। तभी ज्वालामुखी बुराई पर अच्छाई की जीत हासिल करने के लिए कड़ी मेहनत करता है। बस यही थी फिल्म की कहानी, जिसने दर्शकों का मन मोह लिया था। साथ ही फिल्म में अभिनेता Mithun Chakraborty और चंकी पांडे की जोड़ी को भी खूब पसंद किया गया था और मुकेश ऋषि की धाकड़ खलनायकी भी कुछ कम नहीं थी, जिसके चलते इस फिल्म ने कमाई के मामले में बॉक्स ऑफिस पर तहलका मचा दिया था। तभी से लेकर आज तक दर्शक इस फिल्म के सीक्वल का बेसब्री से इंतजार करते हैं। चलिए, आपका ये इंतजार यही खत्म होता है। जी हाँ, खबरों के मुताबिक फिल्म डायरेक्टर जगदीश शर्मा और विजय शर्मा जल्द ही फिल्म jwalamukhi 2 के साथ बड़े पर्दे पर नजर आने वाले हैं। बताया जा रहा है कि फिल्म की कहानी पर काम शुरू हो चुका है और फिल्म पहले से भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, जिसमें हमें कई तरह के ट्विस्ट एंड टर्न्स देखने को मिलेंगे। साथ ही फिल्म में एक्शन और रोमांस के साथ साथ कॉमेडी का भी डबल डोज देखने को मिलेगा। वहीं अगर बात करें फिल्म के स्टार कास्ट की, तो इस बार फिल्म में लीड एक्टर के तौर पर अभिनेता Ajay Devgan को कास्ट किया गया है, जो फिल्म में हीरो के तौर पर नजर आएंगे। वहीं फिल्म में अभिनेता Ajay Devgan के अपोजिट अभिनेत्री Kangana Ranaut को अभिनय करते हुए देखा जाएगा, जिन्होंने film once upon a time in Mumbai में भी साथ काम किया था। वहीं फिल्म में विलन की भूमिका निभाने वाले अभिनेता के नाम से भी पर्दा उठ चुका है। बताया जा रहा है कि फिल्म में अभिनेता Prakash Raj अपनी धाकड़ खलनायकी का जलवा बिखेरेंगे, जिन्होंने पहले भी कई फिल्मों में नकारात्मक भूमिकाओं से दर्शकों का दिल जीता है। लेकिन अभी तक इनमें से किसी भी कलाकार ने फिल्म में काम करने के लिए अपनी कंफर्मेशंस नहीं दी है, जिसे देखकर लगता है कि अभी हम सभी को इस फिल्म के लिए काफ़ी लंबा इंतजार करना पड़ सकता है। लेकिन जब से दर्शकों को इस फिल्म के बारे में पता चला है, तब से दर्शकों के बीच इस फिल्म को लेकर काफ़ी एक्साइटमेंट देखने को मिलती है।
तो दोस्तों, आप कितने एक्साइटेड हैं एक बार फिर अभिनेता Ajay Devgan और Kangana Ranaut की लव केमिस्ट्री देखने के लिए? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही फिल्म इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी और अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।